Hello everyone, welcome to Star I Q. Star I Q के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज सात सितंबर दो हज़ार इक्कीस के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। अगर आप star iq channel पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं Unacademy पे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए मेरे प्रोफाइल लिंक पे क्लिक कीजिएगा, मुझे Unacademy पे फॉलो कीजिएगा। अगर आप Unacademy पे सी ई टी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो एक साल का सब्सक्रिप्शन ऑफर है सेवन ट्रिपल नाइन, और अगर आप लोगों को इसमें टेन परसेंटेज का डिस्काउंट चाहिए तो आप लोगों को मेरा अनलॉक कोड इस्तेमाल करना होगा star iq. तो चलिए बढ़ते हैं आगे हम लोग, और आज का पहला सवाल जानने से पहले कल आपसे सवाल किया था, उसका सही जवाब क्या होगा। हाल ही में चंडीगढ़ के प्रशासक के रूप में किसे नियुक्त किया है? इस सवाल का सही आंसर था बनवारी लाल पुरोहित, जो कि तमिलनाडु जो राज्य है वहां के राज्यपाल है। इनको अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है पंजाब और चंडीगढ़ के प्रशासक के रूप में। आज का पहला सवाल है कि कृषि विश्वविद्यालय हिसार में किसान मेला कब आयोजित होगा? देखिएगा, कृषि विश्वविद्यालय के अंदर अभी जो किसान मेला है ये आठ और नौ सितंबर को जो है वो ऑर्गेनाइज किया जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। पिछले दो सालों से ये मेला नहीं हो रहा, और क्यों नहीं हो रहा सर? क्योंकि कोविड नाइनटीन की वजह से। हालांकि पिछले साल इसका वर्चुअल संस्करण जरूर ऑर्गेनाइज हुआ था, और ये पहली बार वर्चुअल संस्करण जो है वो पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में हुआ था, और भारत का दूसरा किसान मेला या वर्चुअल कृषि मेला जो है ना वो एच ए यू ने ऑर्गेनाइज करवाया था साल दो हज़ार बीस में। लेकिन इस बार ये दो सालों के बाद में जो है वो एग्रीकल्चर वाला मेला हिसार के अंदर आठ और नौ सितंबर को लगने वाला है। तीस सालों से आयोजन हो रहा है, साल में लगता वैसे दो बार है, रबी और खरीफ सीजन के लिए, और इसमें अलग अलग राज्यों के जो है वो लोग आते हैं, जैसे कि पंजाब है, हरियाणा तो है ही है, यू पी है, एम पी है, गुजरात, राजस्थान, यहाँ के राज्यों के किसान यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे प्रदर्शनी होती है। फसल, कृषि उपकरण और के साथ में उन्नत बीज किस्मों की जानकारी दी जाती है, किस तरीके से जो है ना वो खेती में और इजाफा लाया जा सके। और दूसरी बात, ऐसे ऐसे नए नए इक्विपमेंट, ये पिछले साल के मेले की कोई झलकियां हैं, ठीक है ना, नए नए इक्विपमेंट, नए नए ट्रैक्टर है, या कृषि के लिए नए नए जैसे एग्जाम्पल से स्प्रे करने हैं या छोटे छोटे ट्रैक्टर्स हैं, ऐसी ऐसी चीज़ों का जो है ना प्रदर्शनी लगाई जाती है हर साल। एच ए यू की बात करें तो एच ए यू के प्रोफेसर का नाम या वी सी का नाम वर्तमान में जो है वो कंबोज साहब है, और डॉक्टर कंबोज जो है ना, बी आर कंबोज, उन्हें जी जे यू यूनिवर्सिटी का भी अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है। इस बात को भी आप लोग यहाँ से याद रखिएगा। एक बात आप और याद रख सकते हैं, इस यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? साल उन्नीस सौ सत्तर के अंदर जो है इस यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी।
एम डी यू के टैगोर ऑडिटोरियम में शिक्षक दिवस पर किसने कोरोना योद्धाओं को सम्मानित किया है? तो कोरोना योद्धा पुरस्कार से सम्मानित किया है अभी रिसेंटली हरियाणा के राज्यपाल, अठारहवें राज्यपाल या नवनिर्मित राज्यपाल जिनका नाम है बंडारू दत्तात्रेय। अच्छा, इन्होंने किन किन को ये सम्मान दिया है? पहली तो बात आपको बतानी है कि इन्होंने सम्मान इसलिए दिया है क्योंकि जो है ना कोरोना के दौरान जो बहुत सारे ऐसे वॉलंटियर्स थे जिन्होंने अपनी जान को जोखिम में डाल के लोगों की सेवा की है, कुछ व्यवस्थाएं बना के रखी है, या हेल्थ सर्विस में जो है ना योगदान दिया है, या फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर्स बने हैं, इसी करके जो है ना कई सारे लोगों को योद्धा सम्मान से सम्मानित किया। उनमें से जो जिनको सम्मानित किया है वो है राज्यपाल ने civil surgeon doctor Anil Birla, doctor Aditya Batra, doctor Ankur Agarwal, doctor Ajay Garg, S P Rahul Sharma और सुमित भयाना, नरेंद्र आनंद, पवन आहूजा, योगेश अरोड़ा, डिम्पल जैन, अभिषेक तंवर, सचिन आचार्य, नरेंद्र राव, भजन सिंह, विनयपाल, सतपाल, राम सिंह वाल्मीकि, इनको जो है ना कोरोना योद्धा अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये बात आपको याद रखनी है, कोरोना योद्धा अवार्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हल्के में मत लेना प्लीज इसे आप लोग। और राज्यपाल जी ने एम डी यू गर्ल्स हॉस्टल में जो है वो अभी रिसेंटली एक एम डी यू के अंदर गर्ल्स हॉस्टल है जिसका नाम है Savitri Bai Phule reading cum multipurpose hall है, वहां उसका जो है ना शिलान्यास किया है। आपको वैसे बताऊं कि राज्यपाल साहब ये हैं कहाँ के, इनका जन्म हुआ था हैदराबाद के अंदर, ठीक है ना, हैदराबाद हैदराबाद के अंदर जन्म हुआ था साल उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर। राज्यपाल के पद को सोने का पिंजरा कहा है सरोजनी नायडू ने। एक बात और याद रखिएगा कि जो राज्यपाल होते हैं वो केंद्र सरकार के जासूस ही होते हैं और उसी राज्य का हमेशा राज्यपाल नहीं हो सकता, मतलब हरियाणा का व्यक्ति कभी हरियाणा का राज्यपाल हो ही नहीं सकता। और बंडारू दत्तात्रेय जो है ना, इन्होंने नाइनटीन नाइंटी एट के अंदर वाजपेयी सरकार के दौरान शहरी मंत्रालय का भी शहरी मंत्री के रूप में भी काम किया है भारत के अंदर। इसके अलावा इन्होंने नाइनटीन एटी फाइव के अंदर जो है ना बी जे पी को ज्वाइन किया हुआ है। नाइनटीन सिक्सटी फाइव में इन्होंने संघ को ज्वाइन किया था। तो ये कई सारी चीजें हैं जो आप लोगों को यहाँ से याद रखनी है, ठीक है ना। राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को शपथ दिलाता है जो उस राज्य का मुख्य न्यायाधीश, जैसे हरियाणा राज्य का जो हाई कोर्ट है, हरियाणा पंजाब का संयुक्त हाई कोर्ट है, और वहां के हाई कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश का नाम है रविशंकर झा, उन्होंने शपथ दिलाई। ये राज्यपाल कब बने सर? ये राज्यपाल बने थे पंद्रह जुलाई को, हरियाणा के अठारहवें राज्यपाल। अच्छा, हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन है? श्री धर्मवीर, ठीक है ना, और ये अठारहवें राज्यपाल बने हैं, इस बात को आपको यहां से याद रखना है। अगला क्वेश्चन होगा कि हरियाणा के किस जिले में रेलवे ने यू वी सी डिवाइस तैयार करवाया है? यू वी सी डिवाइस तैयार करवाया है हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट के लिए, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वो सही रहेगा हमारा, ठीक है ना। एक्चुअली जो यू वी सी डिवाइस है ना, ये क्या है? ये कोरोना जो है कोरोना को कोरोना के संक्रमण को खत्म करने वाला डिवाइस है। यूवी रेज के माध्यम से जो है ना ये यूवी कंट्रोलर डिवाइस है, अल्ट्रावायलेट रेज के माध्यम से जो रेलवे की बोगी है उनको जो है कंप्लीट तरीके से सैनिटाइज करने के लिए ये एक ऐसा डिवाइस है बेसिकली जो रोबोट से चलने वाला डिवाइस है, ठीक है ना। और यूवी रेज के नाम से इसका पूरा नाम ही रखा है, यूवी रिमोट कंट्रोल पूरा नाम है इसका। और ये ढाई मिनट के अंदर ही जो है ना एक बोगी जो होती है उसको सैनिटाइज कर देगा। इस टेक्निक का इस्तेमाल पहली बार ही किया जा रहा है, रिमोट कंट्रोल से ही चलने वाला है, ठीक है ना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हिसार के लिए इसे प्रिपेयर किया गया है, ठीक है ना। और दिल्ली लखनऊ ये शताब्दी एक्सप्रेस के अंदर तो ये पहले ही जो है ना मॉडल के रूप में लाया गया था, अभी रिसेंटली इसे हिसार के लिए स्टार्ट किया गया। ये पहली बार इस टेक्निक का प्रयोग किया जा रहा है रेलवे के अंदर। चलिए आप मुझे कमेंट में बताइए रेलवे के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है। स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री का नाम जॉन मथाई है, याद रखना। और वैसे पहले रेल मंत्री का नाम आसिफ अली है। दो हज़ार सोलह के अंदर रेलवे बजट को आम बजट में मिला दिया गया, ये बात भी आप याद कर सकते हैं। वर्तमान में भारत के रेल मंत्री कौन है ये भी कमेंट में लिखिएगा। किस क्षेत्र की ढोसी हिल्स को पर्यटन स्थल बनाएगी सरकार? तो हरियाणा सरकार ने जो है ढोसी हिल्स को पर्यटन स्थल के रूप में बनाने के लिए घोषणा की है और ये स्थल पड़ता है नारनौल के अंदर, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही रहेगा हमारा। अच्छा सर, पर्यटन स्थल बनाएगी, ठीक है, और ये पहाड़ियां कितनी ऊंची है? ये बारह सौ फीट की ऊंचाई पे है, ठीक है ना। नारनौल महेंद्रगढ़ आप एक साथ ही याद कर सकते हो। अच्छा, ये च्यवन ऋषि की तपोभूमि कहलाती है। इसकी बहुत ही खास बातें बात करें तो जड़ी बूटियों से पहली बार च्यवन प्रका च्यवनप्राश जो है ना वो यहीं पे बना था। शंख पुष्पी और कायाकल्प नामक औषधि का रहस्य भी इन्हीं पहाड़ियों का ही है। अच्छा, आग्नेय गिरी इसे कहा जाता है। ढोसी पर वैदिक काल के प्रसिद्ध ऋषि च्यवन का आश्रम भी है। पांडव अज्ञातवास के दौरान यहाँ आए थे। महाभारत और पुराणों में भी इस पहाड़ी का जिक्र माना जाता है। सात हजार साल पहले च्यवन ऋषि ने तप करते हुए यहाँ जड़ी बूटियों से सबसे पहले च्यवनप्राश बनाया था, तो ये इंपॉर्टेंट है। ढोसी की उत्पत्ति त्रेता युग में हुई है और यहाँ मौजूद कुंड में स्नान का विशेष महत्व माना जाता है। तो इसी कारणों से जो है ना यहाँ पे पर्यटन स्थल के रूप में इसे विकसित किया जाएगा और ये सारे पॉइंट HSSC के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। हरियाणा के किस जिले के गांव हाबड़ी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हॉकी स्टेडियम बनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हॉकी स्टेडियम बनाया गया है कैथल के अंदर, यानी कि डी ऑप्शन जो है ना इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सही रहेगा आंसर हमारा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हरियाणा में ग्यारहवां हॉकी का सिंथेटिक मैदान है, ठीक है, जो कि कैथल के गांव हाबड़ी में तैयार हो रहा है और एक्चुअली जो है ऑलमोस्ट हो ही चुका है और इस पे तकरीबन जो है ग्यारह करोड़ की लागत आई है, ठीक है। इस बात को भी आप लोग याद कर लेना। इसकी घोषणा हालांकि दो हज़ार सत्रह में हुई थी, बन के तैयार हुआ है ये दो हज़ार इक्कीस में, थोड़ा लेट हुआ कोविड नाइनटीन की वजह से।
कैथल के अंदर एक गुरुद्वारा है, उसको पांच करोड़ की लागत से फुली स्टील का गुरुद्वारा भी बनाया जाएगा। कैथल के फरल गांव में फाल्गु का मेला भी लगता है, वो पॉइंट भी आप लोग याद कर सकते हैं। हरियाणा के अतिरिक्त मुख्य सचिव खालिस्तान के प्रस्तावना पर नेशनल बुक ट्रस्ट भारत सरकार ने पुस्तक प्रदर्शनी वाहन बिजली विभाग हरियाणा के समन्वय में अखिल भारतीय पुस्तक परिक्रमा के लिए उपलब्ध करवाया है। तो ये करवाया है श्री पी के दास ने, यानी कि ए ऑप्शन जो है ना इसका सही रहेगा। एक्चुअली देखो H P V N L और जो H P G C L है इनके स्थापना दिवस अगस्त के दौरान जो है ना ज्ञान की रोशनी फैलाने के लिए हरियाणा के जो H, ये H P G C L है ये इस डिपार्टमेंट के अतिरिक्त मुख्य सचिव जिनका नाम है श्री पी के दास, इन्होंने नेशनल बुक ट्रस्ट भारत सरकार के तहत एक बुक प्रदर्शनी का आयोजन किया। आज़ादी के अमृत महोत्सव को समर्पित एक स्लोगन है आज़ादी के रंग प्रकृति के संग, इस नारे के साथ जो है ना इन्होंने पंचकुला और बहुत सारे आसपास के इलाकों में जो है ना एक प्रदर्शनी का आयोजन करवाया था, ठीक है ना। एक लाख से ज्यादा कीमत की किताबों की खरीद की बात की थी प्रदर्शनी के दौरान। हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे को हुई है, याद रखिएगा। और इसके जो चेयरमैन कम जो नॉमिनी डायरेक्टर है उनका नाम प्रणब किशोर दास है, ये याद रखना। मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम टी एल सत्यप्रकाश है, ठीक है। और हरियाणा पावर जनरेशन कॉर्पोरेशन है, इसकी स्थापना सत्रह मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को, और इसके जो अध्यक्ष या चेयरपर्सन है उनका नाम पी के दास है, ये बात भी आप याद करना। इसका हेडक्वार्टर भी पंचकुला में है। उजली राहें नामक कविता संग्रह को किसने लिखा है, जिनका हाल ही में रिसेंटली उन्होंने रिसेंटली रिलीज किया या विमोचन किया है? तो इसका सही आंसर रहेगा डॉक्टर राजकला देसवाल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बी ऑप्शन सही रहेगा। राजकला देसवाल जी ने रिसेंटली जो है ना उजली राहें नामक कविता संग्रह को लोकार्पित किया गया है और ये कहाँ की है? सोनीपत की है, कवित्री हैं ये। और इस किताब को लॉन्च किसने किया है? इस किताब को लॉन्च किया है साहित्य अकादमी के निदेशक डॉक्टर चंद्र त्रिखा ने। इक्कीसवीं सदी के ललित निबंध और हरियाणवी लोक साहित्य में कड़वा विधा, इन दो किताबों का विमोचन भी किया गया है। ये किताबें लिखी किसकी है? डॉक्टर संत राम देसवाल की लिखी गई है। इस बात को भी आप लोग यहां से याद कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ इस लेक्चर को मैं समाप्त करता हूं। और आप लोगों के लिए एक सवाल है कि शिक्षक दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी द्वारा हरियाणा की बेटी व प्रसिद्ध गणित अध्यापिका जिन्हें नेशनल टीचर अवार्ड दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया, उनका नाम ममता पालीवाल, रौनक सोनी, कमलेश सिंह या इनमें से कोई नहीं? बताइए विस्तार से इसके बारे में। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक thank you so much. हंसते मुस्कुराते रहना।